नमस्कार दोस्तों इंडिया बुलेगा में आपका स्वागत है जौनपुर में बलाक प्रमुक चुनाव की तयारी पूरी हो गई है इसके तहद बलाकों पर गुरुवार को नामांकन होंगे जिसके लिए सभी जगों पर बैरिकेडिंग हो गई है तो पूरी प्रक्रिया CCTV की निगहबानी में होगी 21 बलाकों के लिए पहले से गठे ए आरो ने अपनी जिम्मेदारी समाल ली है नामांकन वचुनाव को लेकर बलाकों पर भारी सुरच्छा फोर्स मौजूद रहेगी बलाक प्रमुक पत के लिए होने वाले चुनाव में नामांकन 8 जुलाई को सुब 11 से 3 बजे तक 9 जुलाई को नाम वापसी वर 10 जुलाई को मदान वर मदगरना होगी नामांकन फॉर्म सामाने वच के दावेदारों को 800 रुपए में आरच्छत वर्च को 400 रुपए में दिया जा रहा है चमानत धनराशी सामाने वर्च के लिए पांच हजार वर्च कोई प्रत्याशी दो लाख रुपे तक खर्श कर सकता है जिला निर्वाचन अधिकारी की तरफ से एरो नामित किये जा चुके हैं चुनाओ के मद्दे नजर सभी छेतरा अधिकारियों के साथ मिलकर सुरच्छा व्योस्ता सुनेशित कर ली जाएगी जिला निर्वाचन अध कारियों को असपश्ट रुख से निर्देशित किया है कि चुनाओ निसपश्ट पारदर्सी संपन कराएं किसी प्रकार की कोई गरबड़ी न होने पाए आपको बता दें कि बलाक प्रमुपत पर आरच्छड की क्या इसती है अनसूचित जाती महिला का मुफ्ती गंज के राकत अनसूचित जाती डोभी जलालपूर पिछडी जात महिला करंजा कला वं मडियाहूं पिछडी जाती धर्मापूर रामनगर मशली सहर खुटहन महिल सा गंज बदलापूर सुजान गल अनारच्छित महराज गंज रामपूर बकसा सिरकोनी सिकरारा सुईथा कला बरसेटी मुगरा बाश्चापूर है अब आपको बताते चलें कि इस बाब अउब जिला निर्वाचन अधिकारी राम प्रकाश ने बताया कि बलाक प्रमुक्चुनाव की तैयारियां पूरी हो गई हैं इस दौरान कोरोना संक्रमर का पूरा ख्याल रखा जाएगा किसी प्रकार का जुलूस नहीं निकाला जाएगा इस पर पूरी तरह से प्रतिबंद होगा बलाक के अंदर दावेदार के साथ पस्ताव अक्वानुमोदक ही अंदर जा सकेंगे अब आपको पता दे कि महराज गंद बलाक प्रमुक पत के लिए कुल आठ पर्चे खरीदे गए जिसमें हरिश्चन सिंग ने चार सेट वर रोहिस सिंग वर मांडवी सिंग ने दो-दो सेट में पर्चाख खरीदा है वहीं बदलापुर बलाक सभागार में गीता सिंग पतनी अखलेश सिंग ने दो सेट में नमांकन पत्र खरीदा है सुजान गंज में बलाक प्रमुक चुनाव के लिए अब तक दो लोगों ने चार सेटों में पर्चाख खरीदा है मंगलवार को दिप्ती पतेल पतनी राजेस पतेल निवासी नगौली तो बुद्धवार को उसा सुकला पतनी श्रीपका सुकला निवासी कुसमौल ने दो दो सेट में पर्चे खरीदे वहीं बरसठी बलाग प्रमुक पत पर नमांकन करने के लिए पारसनास यादों की बहुव वर्तमान प्रमुक वार्द नंबर 47 से अचना यादों ने दो सेट में पर्चा खरीदा वहीं वार्द नंबर 12 से संदीप सिंग ने दो सेट में पर्चा खरीदा मंगरा गाउं की अनीता सुकला पत्नी सुरेन सुकला ने भी दो सेट में अपना पर्चा खरीदा है वेवार्ट चानबे गाउं हरीपुर से बीडीसी है इसके अलावा मचली सहर ब्लाग प्रमुक चुनाओ के लिए सपा की अधिकरित पत्याशी गोपेश यादो ने जमाल पुर से एक सेट में नामांकन पत्र खरीदा वेवार्ट प्रमुक चुनाओ के लिए नशीम आलम रामपुर चौथार से दो सेट में भाजपा की अधिकरित पत्याशी बीना पत्यल पत्नी राजकुमार पत्यल ने हिरावनपुर से दो सेट में नामांकन पत्र खरीदा वहीं खुटहन से सर्यू देई सपा की घोशित पत्याशी सर्यू देई दूसरे पत्याशी बीजेश यादों ने दो सेट में नामांकन पत्र खरीदा इसके अलावा गौरा बाश्यापूर में मुहम्मद पूर कांद गाउं के निवासी नीलंप पाल पत्नी अजयपाल ने परचा खरीदा है इसके अलावा सुजान गंज बलाक में उसा सुकला पत्नी श्रीप्रकास सुकला ने दो सेट में परचा खरीदा है बकसा बलाक में मनो सीला देवी दो सेट में कमलेस कुमारी ने परचा खरीदा किराकत बलाक में मात एक प्रत्यासी सरोजा देवी ने दो सेट में परचा खरीदा है मुग्रा बाश्यापुर बलाक में सतेन सिंग फंटू ने तीन सेट चमेला देवी ने दो सेट पूजा दूबे ने एक सेट में परचा खरीदा है वहीं मुफ्ती गंज में मीला देवी पत्नी संजय सरोज ने दो सेट उसा देवी पत्नी राजकुमार ने दो सेट में परचा खरीदा है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद रहा है तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए